इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनी Marsons Share को वेस्ट बंगाल से 40 करोड़ रुपए का नया ऑर्डर प्राप्त हुआ है। साथ में ये स्टॉक पिछले एक साल में निवेशकों को मल्टीबैगर रिटर्न भी प्राप्त करके दिए हैं। पिछले एक साल में इस कंपनी ने पाँच प्रतिशत के शानदार रिटर्न निवेशकों को प्राप्त करके दिए हैं। Marsons Share कंपनी का कामकाज। Marsons लिमिटेड कंपनी की शुरुआत 1976 में ये कंपनी स्थापित है। कंपनी के बिजनेस की बात करें तो company power generation, EPC contract, logistics construction और ट्रांसफार्मर सप्लाई करने का काम करती है। कंपनी के ट्रांसफार्मर में power transportation, instrument transportation, furnace transportation का काम करती है। तो कंपनी के क्लाइंट में Tata group, Reliance group, Bharti Airtel, Bhushan steel, Techno electric, L and T जैसे बड़े बड़े नाम शामिल है। स्टॉक की वर्तमान स्थिति। Marsons Share कंपनी का कुल मार्केट कैप तीन सौ चार दशमलव दो दो करोड़ का है। तो कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग छियासठ दशमलव सात दो प्रतिशत की दर्ज है। तो कंपनी के ऊपर चौदह दशमलव पाँच एक करोड़ का कर्ज है। तो कंपनी का रोज दो सौ पैंतीस दशमलव आठ आठ करोड़ का, तो रोज बत्तीस दशमलव एक नौ करोड़ का है। एक साल से यह स्टॉक निवेशकों के लिए मल्टीबैगर रिटर्न। पिछले एक साल से यह स्टॉक निवेशकों के लिए मल्टीबैगर स्टॉक साबित हुआ है क्योंकि पिछले एक साल में 542 प्रतिशत रिटर्न, तो पिछले छह महीने में दो सौ अट्ठावन प्रतिशत रिटर्न, तो पिछले तीन महीने में Marsons Share कंपनी में 133 प्रतिशत के रिटर्न निवेशकों को प्राप्त करके दिए हैं। स्टॉक को मिला 40 करोड़ रुपए का नया ऑर्डर। कंपनी के पास वर्तमान में 55 करोड़ के ऑर्डर बुक है और साथ में आप कंपनी को वेस्ट बंगाल से फर्स्ट फेस आरडीएसएस स्कीम के तहत 40 करोड़ का नया ऑर्डर प्राप्त हुआ है, जो Marsons Share कंपनी को जून 2024 तक इस कामकाज को पूरा भी करना है। वर्तमान में ये स्टॉक बाईस रुपये और सोलह पैसे रुपये पर ट्रेड कर रहा है और इसका बावन वीक हाई लेवल बाईस दशमलव एक छः रुपये का, तो बावन वीक लो लेवल तीन दशमलव एक चार रुपये का है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सभी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।